नमस्कार, मेरा नाम आलोक है। आप LiveCities देख रहे हैं। बाहर कड़कड़ाती हुई ठंड पड़ रही है, लेकिन लगातार जो आम लोग हैं, कुछ देर पहले लगातार आप तक हम पहुंचा रहे हैं खबरें। किस तरह के शिक्षक जो हैं शिक्षा मंत्री घर के आगे इस वक्त खड़े हैं नौकरी की आस में। जो गरीब हैं उन लोगों तक अलाव पहुंच रहा है, लेकिन सिर्फ चुनिंदा जगहों पर जहां पर आवागमन ज़्यादा है। लेकिन क्या हर बस्ती में पहुंच पा रहा है?
बिहार बोर्ड दसवीं बारहवीं के हर विषय के लिए भारतीय भवन का नया उपहार। दो वॉल्यूम में परीक्षा के नए पैटर्न, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के साथ written pass all in one guess paper. तो दिए अपनी परीक्षा की तैयारी को नई रफ्तार रिटन पास गेस पेपर के साथ।
विपक्ष लगातार इस पर सवाल खड़े कर रहा है। इस वक्त RJD नेता विजय प्रकाश जी हमारे साथ हैं। अच्छा, क्या अलाव हो या सुविधाएं हो, जो सरकारी सुविधाएं पहुंचनी चाहिए, क्या वो हर जगह पहुंच पा रही हैं?
देखिए, यह कड़ाके के ठंड में जो कई वर्षों के बाद यह स्थिति हुआ है पूरे देश में और बिहार में, लेकिन गरीबों को कहीं जो है जीवन रक्षक अलाव का व्यवस्था सरकार ने की है। सिर्फ चुनिंदा चुनिंदा जगहों पर जहाँ की वीआईपी मूवमेंट करे, जहाँ के विजुअल वाले जा सकते हैं, मीडिया वाले जा सकते हैं और जहाँ उनका कुछ अपने समर्थक लोग हैं, उन जगहों पर जो है व्यवस्था करने का काम किया। अन्यथा गरीब गुरबा जो टेंट में रह रहा है, जो तम्बू में रह रहा है, ऐसे लोगों को कहीं जो है कोई व्यवस्था नहीं किया गया है और खाना पूर्ति करके इसमें भी लूट खसोट करने का काम करेंगे।
लेकिन ठंड की अगर बातें हो रही हैं तो हम तो खैर पटना में देख रहे हैं कि कुछ जगहों पर है। अगर पूरे बिहार की बात की जाए तो
पूरे बिहार में कहाँ नीतीश कुमार जी का चाहे सुशील मोदी का औकात है। अरे पटना में सब मोहल्ला में दे देने, इन्हीं का हैसियत है कि पूरे बिहार को देख लेगा। पहले अपराध से बचावे न, बलात्कार से बचावे न, अलाव देने का औकात है। उसमें लूटने खसोटने का अपने जो है बड़का बड़का सूट पहन के टहल रहे हैं, पूरा बिहार मजा मार रहे हैं नीतीश कुमार और सुशील मोदी की। गरीब से कोई मतलब है इन लोगों को? गरीब से कोई मतलब नहीं है,
दस महीने बाद चुनाव भी है, फिर उसी गरीब से मतलब कैसे हो जाएगा?
उस गरीब से कोई मतलब ही नहीं। इसलिए दस महीने के बाद जो है झारखंड की तरह यहाँ भी इनका दुर्दशा होने वाला है।
जिस तरीके से लगातार सुशील मोदी भी ट्वीट कर रहे हैं कि राहुल गांधी पहुंचे थे, सभी लोग पहुंचे, तो कहीं ना कहीं दबाव है, तभी एक सीट वाली आरजेडी को मंत्रालय दे दिया गया।
तो एक सीट वाले को नहीं मिलेगा। हम तो महागठबंधन में चुनाव भी लड़ने का काम किए। आप बिहार में जो महागठबंधन चुनाव लड़ी, सत्ता में आए, आप विपक्ष वाला आके नीतीश कुमार के गोद में बैठ के चुम्मा चाटी आज के तारीख में कर रहा है। ये कहाँ का जो है न्याय है? सुशील मोदी जी को शर्म ही नहीं लगता है तो क्या करें। भारतीय जनता पार्टी बेशर्मी का हद पार कर चुका है।
तो क्या जो इस समय जो गरीब कहरा रहे हैं ठंड में, क्या इनकी हाई जो है लगेगी दस महीने के अंदर?
हाय तो लगा हुआ है, तब नहीं इनका हार हुआ था बिहार में। अब ये मट्टी पलीत हो जाएंगे सुशील मोदी और क्या, उसके साथ साथ नीतीश कुमार जी।
देखिए, जिस तरीके से कई जगहों पर व्यवस्था नहीं की गई है तो गरीबों की जो हाय है वो लगेगी ही, और ऐसा दावा कर रहे हैं आरजेडी की तरफ से जो नेता हैं उनके। आप LiveCities देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखने वाली बात यह है कि अलाव की व्यवस्था हर जगह पर कब तक की जाती है, कुछ चुनिंदा जगह को छोड़कर। धन्यवाद।